चैने सुपत किंग के कपतान महिंदर सिंग दोनी चार साल बाद अपने आई पिल होंग ग्राउंड पर मैच खेलेंगे ये उनका आखरी आई पिल सीजन हो सकता है और उससे पहले बीजी सिया देक्षिस और अप गांगली नेची खबर सुनाई है तो चलिए आपको बताते है कि आखरी गांगली ने क्या कुछ कहा है दरसल अमस दोनी का चन्ने में रिकॉर्ड कैसा है उन्होंने यहां कितने मैच खेले हैं और दोनी के इस ग्राउंड से जुड़े कुछ अन्य रिकॉर्ड आपको बता दें कि बीजी सिया देक्षि ने बताया है कि आई पिल का अगल इच्छा होम ग्राउंड पर खेलने के साथ रिटार्मेंट की जड़ाई थी दोनी बतार किर्केटर शायद ये सीजन अन्ति बार खेले और वो अपने होम ग्राउंड पर मैच खेलने के साथ आई पिल से विदाई ली सकते हैं आपको बता दें कि दोनी ने 7 में 2019 को मुंबा इंडियन के खिलाब अपने आई पिल होम ग्राउंड पर आखरी मैच खेला था इसमें वो 37 रन बना कर नौट आउट रहे थे दोनी एमेच चिदंबरम स्टेडियम में कुल 54 मैच खेले हैं यहां उनकी सरवधिक रनों की पारी 55 रनों की है उन्होंने 31 मार 2019 को राजस्तान के खिलाब यहां खेला था यहां दोनी ने 7 नमबर पर अर्चत के पारी भी खेली है आपको बता दें कि दोनी के आई पिल करियर की बात करें तो उन्होंने पहले सीजन से चेने सुपर किंग की कमान संबाल रखी है दोनी ने किछले साल आई पिल की कप्तानी छोड़ी में आईपेल में 24 अर्षा तक लगाए हैं और उमीद है कि दोनी आईपेल 23 में चनिसों पर किंग के लिए का अफस्तानी करते वे नजर आएंगे वह आपको बता दे करोना 2020 में आउट ब्रेक हुआ पहले इस्तगित और फिर एक साल यू एई में आईपेल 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 इसके बाद पहली बार आईपेल होम अभी फॉर्मेट में खेला जाएगा और गांगली ने इसकी पुस्टी की है खेड़ दोस्तों अगर आप भी आमस दोनी के फैन है तेस वीडियो को लाइक किजएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले